काफी लंबे समय से आप लोगों को इस हाई कोड के फैसले का इंतजार चल रहा था जिसे काफी बड़ी संख्या में सिक्षकों को जो है वो राहत मिली है जी हाँ दोस्तों अगर ये फैसला 65-60 के मत में नहीं आता तो इसमें बड़ी संख्या में कहा जा रहा था कि सिक्षा मित्र जो है ऐसे लोग जो आरक्षित वर्ग से थे उन लोगों को इसमें सीटे मिल जाती वो लोग इस भरती में जादा से जादा जो सीटे हैं उन्हें उक्यूपाई कर लेते और जो डिजर्विंग कैंडिटे थे जो हाइस्ट मार्क जिनें मिले थे उन में इनका सेलेक्शन नहीं हो पाता बट इलायवाद हाई कोर्ट की बेंच ने पिछले एक साल से लंबे चल पिछले जो है वो लिया गया है बट सबसे बड़ी बात आ रही हैं कि ऐसे लोग जो इस भरती पर आख लगाए हुए बैठे थे उससख्षामित्र थे जिने लग रहा था कि इस प्रक्रिया में इस भरती प्रक्रिया में जिने दो साल बोका मिला था उन्हें इसमें नौकरी मिल जाएगी क्योंकि काफी लंबे समय से वो बेसिक सिक्षा विभाग को अपनी सर्विसिस देते हुए आ रहे हैं तो उनके हिसाब से उनके साथ ये एक अन्याय हुआ है तो उत्तर प्रदेश की बेसिक सिक्षा मंतरी सतीश दिवेजी दी ने इस फैसले का स्वागत करते हुए काए कि सरकार बहुत जल्दी इस भरती प्रक्रिया को पूरा करेगी और स्कूलों में सिक्षक पाथन का जो काम है उसे शुरू किया जाएगा और उन्हों ने ये भी कहा है कि सरकार जो है इस फैसले का पूरा स्वागत करते हुए इस चीज़ का जरूर ध्यान देगी कि जो अब भिहारती इसमें सफ़ा नहीं हुपाएं जो रह गए उनके साथ अन्यान नहीं किया जाएगा और उन्हें आगे आने वाली जो भरती हैं उसमें उन्हें मौका मिलेगा तो कहीं न कहीं उन लोगों के लिए एक राहत की ख़बर है कि आने वाली भरतियों में आपको दुबारा खायद सरकार एक बार और मौका देगी तो आप अपनी तैयारी जो है वो निरंतर करते रहिए आप लोगों के लिए भी आने वाले समय में कोई अच्छी खबर सरूर सुनने के लिए मिलेगी तो उमीद करते हूं जानकारी जो है आपके लिए एक राहत की सांस से मिली होगी आपको उन लोगों को जो कहीं न कहीं इस भरतियों से अपने आपको मायूस कर रहे हैं भार होने के डर से और उन लोगों के लिए तो बाकी में अच्छी खबर है जि की मेहनत जो है वो रंग लाई है जो लंबे समय से इसका इंतजार कर रहे थे और फैसला उनके हक में आया है Thank you so much friend, thank you so much for coming to my channel